बच्चों, हमने अपने आसपास विज्ञान को देखा है। हमारा आसपास का जो पर्यावरण है, वातावरण है, इसमें हम विज्ञान को देखते हैं। जैसे विज्ञान में आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स पढ़ते हैं, तो सब कुछ जो है ये हमारे आसपास है। अब हम चूँकि बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं तो बायोलॉजी के हिसाब से यदि जीव विज्ञान की हम यदि बात करें तो इस ये जो जीव विज्ञान है वो हमारे आसपास है और ऐसी कई सारी प्रक्रियाएँ हैं, घटनाएँ हैं जो जीव विज्ञान से जो संबंधित है वो हम अपने आसपास देखते हैं। लेकिन चूँकि हमें वो जीव विज्ञान की अवधारणाएँ जो है उनका पता नहीं रहता है, हम उनको जोड़ नहीं पाते हैं, हम उसको दैनिक जीवन से लिंक नहीं कर पाते हैं। तो आइए चलिए हम अभी जो है जीव विज्ञान के ऐसे ही एक अध्याय के अंतर्गत जो है हमारे आसपास होने वाली जो घटनाएँ हैं, जो प्रक्रियाएँ हैं, उनको जोड़ के देखते हैं। तो आपने जो है अक्सर क्या किया होगा कि एक आपको अपने घर में, अपने आंगन में, गमले में कोई छोटा सा पौधा लगाना होगा तो आप क्या करते हैं, एक नर्सरी जाते हैं या आपके दोस्त के पास उसकी जैसे किसी की कलम होती होगी तो वो आके लगाते हैं, या आपने बीज भी बो दिया, जैसे चने के हैं, मूंग के हैं, वो यदि आप बीज बो देते हो तो होता क्या है, यदि आप उसका ध्यान से अवलोकन करेंगे तो आप क्या देख पाते हैं कि जो आपने बीज बोया था वो धीरे-धीरे क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। ठीक है, तो ये हम अपने आसपास देखते हैं। अब एक दूसरा उदाहरण हम यदि देखें तो जैसे आपको कभी चोट लग गई है, आप मान लो गाड़ी चला रहे हैं, साइकिल चला रहे हैं, तो आप गिर गए, तो आपके घुटनों में या हाथ पैर में कहीं चोट लग गई है, या किचन में काम कर रहे हैं तो आपको आ, मतलब कट गया है, ठीक है, तो वो खून बहने लगता है। आप ये खुद भी जानते हैं कि थोड़ी देर बाद वो क्या है, जो ब्लीडिंग हो रही है वो रुक जाती है, और हो सकता है यदि गहरा कटान है तो घाव बन जाता है। और आपने इसको खुद ही अनुभव किया होगा कि थोड़े दिन बाद जो वहाँ की स्किन है, वहाँ की जो त्वचा है, वह नॉर्मल हो जाती है। तो जैसे आपकी ऊपरी जो त्वचा की जो जो सतह है वो वैसे ही हो जाती है। तो ये सोचने वाली बात है कि ये सब जो प्रक्रियाएं हैं वो किस तरीके से हो रही हैं। ठीक है, एक और उदाहरण आप देखते हैं, मान लो जैसे एक नवजात शिशु है, वो जो पैदा होता है, अब आप उसको अवलोकन करिए, आप उसको एक महीने बाद देखेंगे, उसको चार महीने बाद देखेंगे और उसको यदि आप छः महीने बाद देखेंगे तो क्या आप देख पाते हैं? तो आप देखते होंगे कि धीरे धीरे वो जो बच्चा है वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। उसकी साइज़ में, उसके आयतन में जो है वो परिवर्तन आ रहा है। तो ये जो है हम अपने आसपास देखते हैं। और एक और भी हम उदाहरण देख लेते हैं। मान लो ये जो आप पिक्चर देख रहे हो, इसमें जो है वो तितली की लाइफ साइकिल है, बटरफ्लाई की लाइफ साइकिल है। आप जानते हो कि लाइफ साइकिल यानी जीवन चक्र है। तो जीवन चक्र की जो शुरुआत है, तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो एग से या अंडे से हो रही है, तो अंडे से जो है वो कैटरपिलर या लार्वा निकलता है। अब ये लार्वा जो है कैसे ये वयस्क अवस्था यानी तितली में वो बदलता है, यानी वो परिवर्तित होता है। तो ये सब जो है हमारे लिए सोचने की बातें हैं। अभी हमने जो चार उदाहरणों की बात की, तो ये सब प्रक्रियाएं हम होते हुए देखते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि जैसे सजीव जो हैं, चाहे वो एक कोशिकी हो चाहे वो बहुकोशिकी हो, सब जो हैं वो कोशिका से बने हुए हैं। अब आप जानते हैं कि अमीबा है, पैरामीशियम है, युगलिना है, जीवाणु है, ये एक कोशिकीय जीव हैं, तो मतलब कि ये एक कोशिका से ही बने हुए हैं। और हम जैसे जीव जो हैं, हम मनुष्य हैं, वेल है, हाथी, घोड़ा है, और भी कई सारे आप नाम बता सकते हैं, तो ये सब जो हैं वो बहुकोशिकीय जीव हैं। अब यहाँ पर विचार करने वाली बात क्या है कि जो भी आप ये सजीव देखते हैं हमारे आसपास या हम स्वयं भी, तो इन सब की जो शुरुआत है, यानी कहना चाहिए कि जीवन की जो शुरुआत है वो कहाँ से होती है, वो भी एक कोशिका से ही होती है। अब एक कोशिका, जैसे कि आपने पहली वाली कक्षाओं में पढ़ा होगा कि प्रजनन की प्रक्रिया में क्या होता है कि नर युग्मक और मादा युग्मक का जो है वो संलयन होता है, फ्यूजन होता है, यानी ये निषेचन की प्रक्रिया है। और निषेचन की प्रक्रिया में क्या बनता है, जायगोट बनता है, यानी युग्मनज बनता है। तो ये युग्मनज भी क्या है, वो एक कोशिका है। अब ये एक कोशिका से कैसे एक बहुकोशिकीय जीव बनता है, ठीक है, तो इसको समझने की जरूरत है। तो ये जो जायगोट है इसमें क्या होता है, विभाजन होता है। इसमें एक विभाजन होगा, ये दो कोशिकाएं बनाएगा, दो से फिर चार कोशिकाएं, आठ, सोलह, बत्तीस, इस तरीके से एक भ्रूण का निर्माण होता है। और भ्रूण जब पूरी तरीके से विकसित हो जाता है तो फिर वो शिशु के रूप में जो है उसका जन्म होता है।
तो ये जो प्रोसेस हो रही है इसको भी हम समझेंगे। इसके साथ ही आप जैसे जीवाणु या अमीबा है या पैरामीशियम है, उसमें यदि हम देखें कि इसमें जो है ये कोशिका का जो विभाजन है वो किस तरीके से वो प्रदर्शित हो रहा है। हमने अभी जैसे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात की तो उसमें क्या हो रहा था, एक जीव जो है उसकी शुरुआत जो है एक कोशिका से हो रही थी और धीरे-धीरे उसमें वृद्धि होती गई और वो वृद्धि और विकास के जरिए वो एक जीव में बदल जाता है। लेकिन यहाँ जीवाणु, अमीबा, पैरामीशियम की बात करें तो यहाँ क्या हो रहा है, कोशिका विभाजन के द्वारा दो कोशिकाएं बन रही हैं। इसका मतलब है कि ये एक जीवाणु जो है विभाजित होकर दो जीवाणु बना रहा है और अमीबा में भी ऐसे ही हो रहा है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर जो प्रक्रिया हो रही है वो प्रजनन की प्रक्रिया हो रही है। यहाँ भी कोशिका का विभाजन ही हो रहा है। और जो हमने पहले उदाहरण लिया बहुकोशिकीय जीव का कि एक कोशिका से वो एक जीव में बदल जा रहा है, शिशु में बदल जा रहा है, तो वहाँ भी क्या हो रहा है, कोशिका का विभाजन हो रहा है। लेकिन एक में क्या हो रहा है, वृद्धि और विकास हो रहा है, और दूसरे में आप जो देख रहे हो वो जो कोशिका विभाजन है वो प्रजनन का एक तरीका है। तो इस तरीके से आज जो है हम अपने अध्याय के अंतर्गत जो है वो कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन की प्रक्रिया किस तरीके से होती है इसके बारे में हम आज जानेंगे। तो बच्चों इसकी हिस्ट्री को भी जानना जरूरी है। तो सबसे पहले जो है इस अवधारणा को देने वाले जो थे वो वैज्ञानिक जो थे वो रुडोल्फ विर्चो थे। तो रुडोल्फ विर्चो ने ही कहा था कि कोशिकाएं ही कोशिकाओं की जनक होती हैं। अब इसका क्या मतलब है कि जो कोशिका है अपने पहले से उपस्थित कोशिका से ही उत्पन्न होती है या पैदा होती है। आ, उन्होंने जो कहा था वो ऑमनिस सेलुला ई सेलुला, ठीक है। तो जो कोशिकाएं हैं वो पहले से ही उपस्थित कोशिकाओं से ही उत्पन्न हो रही है और ये प्रक्रिया जिसमें कोशिका अपने ही समान दूसरी कोशिका को पैदा कर रही है या उत्पन्न कर रही है, तो ये जो प्रक्रिया है ये जो है वो कोशिका विभाजन, कोशिकीय प्रजनन या CELL DIVISION या सेल रिप्रोडक्शन जो है वो कहलाती है। तो कोशिका विभाजन किस तरीके से होता है, इसमें कौन-कौन सी अवस्थाएं जो हैं वो सम्मिलित हैं या फिर जो ये कोशिका, इसमें चक्र क्या है, इन सब की बातें जो हैं हम आज करेंगे। तो बच्चों, जैसे हमने अभी बात की कि पौधा जो है, छोटा सा पौधा जो है कैसे उसका आकार आयतन में वृद्धि होकर एक बड़ा सा पौधा बन जाता है। आपने बरगद, नीम, अशोक जैसे बहुत बड़े-बड़े पेड़ देखे होंगे, तो इनके भी जीवन की शुरुआत जो है वो एक बीज से ही होती है और वो बीज की जो पहली अवस्था है वो एक कोशिका ही होती है। इस तरीके से और जितने भी बहुकोशिकीय जीव हैं उनकी शुरुआत जो है वो एक कोशिका से ही होती है। तो यहाँ पर जो हमने अभी पिछले वाले पार्ट में हमने जो उदाहरणों की बात की थी कि कैसे ह्यूमन बीइंग की लाइफ साइकिल जो है वो एक, एक कोशिका से भ्रूण के बाद जन्म होता है शिशु का, फिर वो वयस्क अवस्था में बदलता है। एक तितली के अंडे से जो है जो कैटरपिलर निकलता है वो कैसे वयस्क अवस्था में पहुंचता है, या पौधा जो है वो बीज से कैसे इतना बड़ा हो जाता है। और एक और उदाहरण हमने देखा था कि क्षतिग्रस्त ऊतक जो हैं वो कैसे ठीक हो जाते हैं। एक और भी आपने एग्जाम्पल आपने महसूस किया होगा कि आपके बालों में जो है वो रूसी आपने देखी होगी कि वो क्या है, तो वो, वो जो है स्किन जो है वो निकलती है, तो उसके नीचे जो क्या हो रहा है कि स्किन का डेवलपमेंट हो रहा है, स्किन की जो कोशिकाएं हैं उनका जो है वो विभाजन हो रहा है। अब हमने क्या बात की कि यहाँ पर जो है सजीवों में कोशिकाओं में जो है विभाजन होता है, यानी कि कोशिकाएं जो हैं विभाजित होती हैं और वृद्धि होती है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सभी कोशिकाएं जो हैं उनमें विभाजन की क्षमता पाई जाए। आ, कहना चाहिए अधिकतर जो है, अधिकांश जो है वो कोशिकाओं में विभाजन होता है, लेकिन कुछ कोशिकाएं ऐसी भी हैं जिनमें विभाजन नहीं होता है। और वो कौन-कौन सी हैं? वो है नर्व सेल यानी कि तंत्रिका कोशिका है, एक और भी है आ, मसल सेल है यानी पेशी कोशिका है, और एक और पौधों में भी हम इसका उदाहरण देखते हैं गार्ड सेल जो है यानी कि रक्षक कोशिकाएं जो हैं इनमें ये विभाजन नहीं होता है। तो आज हम जो बात कर रहे हैं कोशिका के विभाजन की, तो कोशिका का विभाजन किस तरीके से हो रहा है, किन प्रक्रियाओं से ये जो है ये प्रोसेस जो है वो हो रही है, तो उसमें हम बात करते हैं CELL CYCLE की यानी कोशिका चक्र की। तो जो भी ये विभाजन होता है, एक कोशिका विभाजित होती है, कैसे वो तैयारी करती है, तो उसको सम्मिलित रूप से जो है वो कोशिका चक्र कहते हैं, जैसे आप ये देख रहे हो। तो इस कोशिका चक्र में जो है दो फेजेस होती हैं, एक है इंटरफेज और दूसरी है period of the cell division. आप ये जैसे पिक्चर देख रहे हो कि इसमें आप जैसे देख रहे हो एम फेज है, जी वन है, एस है, जी टू है। तो ये जो चार अवस्थाएं हैं एम माने माइटोटिक फ़ेज़, जी वन माने ग्रोथ फ़ेज़, एस माने synthetic phase and G two ये भी ग्रोथ फ़ेज़ है। तो ये जो पूरी जो आप चक्र देख रहे हो ये CELL CYCLE कहलाता है, यानी कोशिका चक्र कहलाता है। अब इसमें जो है पहले जो है वो इंटरफेज होती है। अब इंटरफेज और जो दूसरी अवस्था है CELL DIVISION की, उसको हम लोग अलग-अलग जो है उसके विवरण जो है अलग-अलग हम जानेंगे। तो पहले यदि हम इंटरफेज की बात करें यानी अंतरा अवस्था की बात करें, तो ये अंतरा अवस्था जो है वो दो क्रमिक कोशिका चक्र में जो विभाजन हो रहा है और उसमें जो समय लग रहा है वो समय अंतराल जो है वो अंतर अवस्था कहलाता है, यानी इंटरफेस कहलाता है। अब आप जैसे ये पिक्चर में देख रहे हो तो एम फ़ेज़ में क्या होता है, हम इसकी बात आगे करेंगे। इसकी जो शुरुआत है एम फ़ेज़ की जो है वो प्रोफेज से लेकर टीलोफेज होती है, माने इसके अंतर्गत चार अवस्थाएँ होती हैं। अब टीलोफेज से यानी टीलोफेज की समाप्ति से लेकर अब आप देख रहे हो जी वन है, एस है और जी टू है। तो जी टू के आखिरी में कहना चाहिए जब एम यानी माइटोटिक विभाजन से पहले यानी प्रोफेज से पहले का जो ये पूरा जो समय है, यानी आप ये जो देख रहे हो ये जो पूरा जो समय है वो जो है इंटरफेस कहलाता है। अब इंटरफेस जो है इसमें जो है ये CELL CYCLE में हमने बात की इंटरफेस भी होता है और एम फ़ेज़ भी है, यानी कि दो प्रक्रियाओं को सम्मिलित रूप से हम कोशिका चक्र कह रहे हैं। तो अब ये कोशिका चक्र के बारे में थोड़े और भी बातें हम कर लेते हैं। जैसे ये कोशिका चक्र जो है अनुवांशिक रूप से जो है वो नियंत्रित उन सभी प्रक्रियाओं का योग है। कहना चाहिए कि पहले तो ये वृद्धि करती है यानी कोशिका वृद्धि और प्लस उसका स्वयं का विभाजन, यानी कोशिका के स्वयं का विभाजन जो है वो कोशिका चक्र है। और ये कोशिका चक्र का जो विवरण है यानी इसके बारे में जो विस्तृत रूप से जो बताया था वो वैज्ञानिक जो है हावर्ड और पैल्क हैं, इन्होंने इसका विस्तृत विवरण दिया था। और ये जो कोशिका चक्र है इसमें हम दो बात करेंगे। तो अब पहली बात जो है इंटरफेस की करते हैं, यानी अंतरा अवस्था की करते हैं। तो अंतरा अवस्था में कौन-कौन से फेजेस आएँगी, जैसे हमने जी वन एस और जी टू की बात की है, तो इससे पहले हम ये जान लें कि इस इंटरफेज में जो है केंद्रक का मतलब केंद्रक का क्या रोल है, उसके कौन-कौन से लक्षण जो हैं उस अवस्था में जो है वो परिलक्षित होते हैं। तो अब पहले जैसे हम बात करें तो इंटरफेज में न्यूक्लियस जो है उसमें जो कोशिका है और जो न्यूक्लियस है वो चरम सीमा पर होते हैं, यानी वृद्धि की चरम सीमा पर होते हैं। इसमें जो है डीएनए जो है दुगनी मात्रा में हो जाता है और इस अवस्था में क्रोमोसोम जो हैं ये पतले डिफ्यूज्ड और कॉइल्ड फॉर्म में ये दिखाई देते हैं। और इस अवस्था में यानी इंटरफेज की अवस्था में जो केंद्रक में जो है एमआरएनए और आरआरएनए यानी मैसेंजर आरएनए और राइबोसोमल आरएनए का निर्माण होता है। और मेटाबॉलिक रेट जो है इस अवस्था में काफ़ी हाई रहता है। इस अवस्था में केंद्रक का विभाजन नहीं होता है। और जैसे हमने बताया कि ये वृद्धि की चरम अवस्था में होता है और इसमें जो है सेंट्रियोल, अब आपको ये याद रखना है कि सेंट्रियोल जो है केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। तो ये जो सेंट्रियोल है इसी इंटरफेज में जो है वो दो भागों में विभाजित हो जाता है। तो इस तरीके से ये इंटरफेज में केंद्रक के ये ये लक्षण हैं, ये हमें जानना जरूरी है। इसके बाद जो है इंटरफेज की जो अवस्थाएँ हैं वो किस तरीके से जी वन एस और जी टू में क्या-क्या मतलब अलग-अलग रूप से क्या-क्या अपने को लक्षण दिखेंगे, हम उसकी बात करेंगे। तो बच्चों अभी हमने इंटरफेज की बात की, कोशिका चक्र की एक अवस्था यानी अंतरा अवस्था, उसके जो है सब स्टेजेस यानी उप अवस्थाएँ कौन-कौन सी हैं उसको देखते हैं। तो ये इसकी तीन उप अवस्थाएँ हैं, जीवन यानी ग्रोथ फेज, एस मतलब संश्लेषण यानी सिंथे-, सिंथेसिस की फेज है, और जी टू माने ग्रोथ फेज है। तो इन तीनों में जो है, इन तीनों उप अवस्थाओं में जो है क्या-क्या परिवर्तन होता है, क्या किन-किन चीज़ों का निर्माण होता है, कहाँ पर कौन सी प्रक्रिया होती है, तो इसको देखते हैं। अब हम CELL CYCLE में जो है कुछ उदाहरण देखते हैं कि कौन सी कोशिका में कितना समय लगता है। अब जैसे कल्पना करिए कि हमारी एक कोशिका के विभाजन में कितना समय लग सकता है। जैसे हमारे आ, मतलब कभी हमें चोट लग गई है तो उस, उस घाव को भरने में कितना समय लग सकता है, तो ये आप इमेजिन करिए। हमारे साथ साथ जो और भी इतने सारे हम आसपास जीव देखते हैं उनमें कितना समय लगता होगा, तो इसको हम एक चार्ट के जरिए समझने का प्रयास करते हैं। तो जैसे आप ये देख रहे हो कोशिका के प्रकार हैं, मतलब को, कौन से जीव की कोशिकाएँ हैं उनको उदाहरण के रूप में लिया गया है। फिर कोशिका चक्र की, कोशिकी चक्र की जो अवस्थाएँ हैं जिसमें हमने इंटरफेज और एम फेज की बात की थी वो है, और फिर कुल समय कितना लगता है इसको देखते हैं। तो आप जैसे ही देख रहे हो पहला एग्जाम्पल है विसिया फेब का है। इसमें आप स्पष्ट रूप से देख रहे हो कि जीवन में इसको 12 घंटे लग रहे हैं, एस फेज में इसको 6 घंटे लग रहे हैं, फिर जी टू में बारह लग रहे हैं और फिर एम फेज में एक घंटा लग रहा है। तो कुल समय की बात करते हैं तो ये 31 घंटे हो रहे हैं। और चूहे की सेल को देखें तो जीवन में 12 घंटे, फिर 10 घंटे और फिर 3 से 4 घंटे और फिर एक घंटा।
तो वो टोटल मान लिया जाए तो 26 घंटे लग रहे हैं। और फिर हम ह्यूमन सेल यानी हमारी कोशिकाओं में विभाजन में कितना समय लगता है, ये भी आपको जानना ज़रूरी है। तो जैसे आप देख रहे हो जीवन में 12 घंटे लग रहे हैं और एस फ़ेज़ में 6 से 8 घंटे हैं और फिर जी टू में 3 घंटे हैं और एम फ़ेज़ में एक घंटा है। तो टोटल हमने समय को मिलाया तो 22 से 25 घंटे। मतलब आप समझिए कि पूरे एक दिन में यानी 24 घंटे का समय लगता है एक कोशिका विभाजित होती है, यानी एक कोशिका दो कोशिकाएँ बनती हैं। अब आपको जानकर आश्चर्य होगा कि कुछ ऐसे भी जीव हैं जिनमें को बहुत कम समय लगता है उनके विभाजन में, यानी एक कोशिका जो दो कोशिकाओं में विभक्त हो रही है तो बहुत कम समय लगता है। तो जैसे एक उदाहरण है यीस्ट का। यीस्ट आप जानते हो एक कोशिकीय, ये क्या है, कवक है। तो इसकी जो कोशिकाएँ हैं जो विभाजन का जो समय ले रही हैं वो 90 मिनट में ये विभाजित हो जाती हैं। और फिर बैक्टीरिया को आप देख रहे हैं, जीवाणु को केवल 20 मिनट लग रहा है। तो अब आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं कि जब कोई हमारे शरीर में कोई पैथोजेंस एंटर कर रहा है, जैसे वायरस है या बैक्टीरिया, आप जानते हो बैक्टीरिया से होने वाली बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं, संक्रामक रोग होते हैं, तो ये बैक्टीरिया हमारे बॉडी में एंटर करता है तो इस कोशिका यानी जो बैक्टीरिया की जो कोशिका है उसके विभाजन में कितना कम समय लग रहा है। और हमने पहले भी बात की थी कि इनमें जो कोशिका का विभाजन हो रहा है वो प्रजनन का तरीका है। तो इस तरीके से ये क्या कर रहे हैं, अपनी संख्या में वृद्धि कर रहे हैं। तो अब आप सोचिए कि ये हमारे बॉडी में एंटर कर लिए और ये कितनी संख्या में, यानी एक घंटे में कितने नंबर्स में बढ़ जाएँगे। और फिर आप और इसको कैलकुलेट करिए कि ये 24 घंटे में यानी कि एक दिन में कितनी इनकी संख्या बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर मैं एक बात और आप लोग को याद दिलाना चाहूँगी कि कभी आप बीमार पड़ते हैं, कोई ऐसी बीमारी या संक्रामक रोग हो जाता है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर जो है हमको एंटीबायोटिक्स देते हैं। तो एंटीबायोटिक्स जो हैं वो क्या है कि जीवाणु से होने वाली बीमारियों को कंट्रोल करने और उनसे हमारी सुरक्षा करने के लिए दी जाती हैं। तो आपने अक्सर ये गौर किया होगा कि डॉक्टर जो हैं वो डोज जो बताते हैं कि तीन दिन का डोज है, पाँच दिन का डोज है, जो भी है, दस दिन का भी हो सकता है यदि वो इस तरह की आ, मतलब उनको उनको वो सिम्टम्स दिखाई दे रहे होंगे। तो एक्चुअली क्या होता है, जैसे मान लो दो डोज कहा गया है कि सुबह और शाम को लेना है, तो जो एंटीबायोटिक्स जो बनी रहती हैं वो जीवाणु के ही वो निष्क्रिय कहना चाहिए एक्सट्रैक्ट होते हैं। तो ये जैसे हमारे बॉडी में एंटर करते हैं तो एंटीबॉडीज़ बनती हैं और फिर वो जो बैक्टीरिया हैं उनको ख़त्म करती हैं। अब आपने क्या किया कि पहला डोज ले लिया और सेकंड डोज आप भूल गए।
तो एक्चुअली क्या था, ये कंट्रोल करने के लिए था या उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए था कि ताकि इनकी संख्या ना बढ़े। अब आपने नेक्स्ट डे मॉर्निंग में लिया तो आप सोचिए कि जो रात में आपने डोज नहीं लिया था तो जो बैक्टीरिया बच गए थे वो 20 मिनट में डिवाइड हो रहे हैं। एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से आप कल्पना करिए कि कितनी सारी वो कोशिकाएँ बन जाएँगी, कितने सारे वो जीवाणु बन जाएँगे। तो इसीलिए कहा जाता है कि जो भी डॉक्टर आए एंटीबायोटिक्स के संबंध में यदि ध्यान दिया जाए तो ये हमें प्रॉपर डोज लेना चाहिए ताकि वो बैक्टीरिया की जो संख्या है उस पर कंट्रोल किया जाए और फिर जो बीमारी है उसके लक्षण के आधार पर जो भी डॉक्टर बता रहे हैं तो धीरे-धीरे क्या होगा, कंट्रोल होते जाएगा। पाँचवें दिन या दसवें दिन या सातवें दिन जो भी आपको बताया जा रहा है वो कम होते जाएगा। और ये भी कहा जाता है कि ज़रूरी नहीं है कि सेवन डेज़ में हो सकता है कि आपने पूरा डोज ले लिया, ख़त्म हो जाए, फिर भी वो थोड़ी मात्रा में यदि बचे रहते हैं तो फिर से वो अटैक होने का, री अटैक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो वो हेल्थ या उससे जुड़ी हुई बातें हैं। तो यहाँ पर इसलिए हमें ये जिक्र करना ज़रूरी था कि आप इस चीज़ को समझ पाएँ कि बैक्टीरिया जो है बहुत कम समय लगता है उसको विभाजन में। तो ये कोशिका चक्र की हमने बात की कि कुछ उदाहरणों में अलग-अलग जो है, अलग-अलग जातियों में अलग-अलग समय लगता है। तो सबसे पहले जो है हम जीवन यानी ग्रोथ फेज की बात करेंगे। इसको जो है पोस्ट माइटोटिक फेज भी कहते हैं और प्री सिंथेटिक फेज भी कहते हैं, क्योंकि ये सिंथेसिस से पहले की अवस्था है, इसलिए इसको प्री सिंथेटिक फेज कहते हैं। अब इसमें जो है वो क्या-क्या होता है, जैसे कि आरएनए और जो है संरचनात्मक एवं क्रियात्मक प्रोटीन का जो है इस अवस्था में निर्माण होता है। और देखा जाए तो केंद्रक जो है उसकी साइज में जो है बहुत कम मात्रा में जो है वो वृद्धि होती है। और यदि कुल CELL CYCLE की बात करें, यानी कुल कोशिका चक्र में जो लगता है समय उसकी बात करें, तो ये इसमें जो है थर्टी टू फोर्टी परसेंट समय लगता है, यानी ये सबसे लंबी प्रावस्था है। जैसे हमने पिछले उदाहरणों में भी देखा था कि जी वन एस और जी टू और एम फेज में क्या-क्या समय लगता है। जैसे हमने मनुष्य की कोशिका की बात की थी तो उसमें जी वन फेज आपको याद होगा वो 12 घंटे लग रहा था, बाकी में आपने देखा था कि 6 घंटे लगते हैं और 3 घंटे लगते हैं और फिर 1 घंटा, यानी माइटोटिक फेज में केवल 1 घंटा में ही वो जो है कोशिका विभाजित हो जाती है। तो आप ये कंपेयर कर सकते हैं, तो जीवन फेज में जो है वो ज़्यादा समय लगता है और ये लंबी अवधि है, यानी कुल कोशिका चक्र में सबसे ज़्यादा अवधि वाली ये अवस्था है। और इसकी शुरुआत जो है वो कैसे होगी? टीलोफेज जो है, टीलोफेज की जब समाप्ति हो जाएगी, जो पहली कोशिका विभाजित हो चुकी थी उसमें टीलोफेज में जब दो कोशिकाएं बन गई थी, अब चूंकि टीलोफेज के बाद जो है इंटरफेज चालू होता है तो उसमें यानी टीलोफेज की समाप्ति से लेकर सिंथेटिक फेज यानी जो दूसरी अवस्था यानी उप अवस्था जो चालू होगी उस तक का ये जो है इसका पीरियड है, यानी उसका ये समय है। और इसमें जो है क्रोमोसोम जो हैं वो पतले और लंबे दिखाई देते हैं और ये कहना चाहिए CELL CYCLE के नियंत्रण की अवस्था है। अब यहाँ पर ये गौर करने वाली बात है कि जीवन फेज को हम नियंत्रण की अवस्था क्यों कह रहे हैं। तो जीवन फेज से तीन स्थितियां निर्मित हो सकती हैं, यानी कि पहली स्थिति क्या होगी, ये सिंपली एस फेज में प्रवेश कर जाए, यानी जीवन के बाद एस फेज की अवस्था आ जाए, या हो सकता है ये किसी बिंदु पर जाकर ठहर भी सकती है। और तीसरी बात जो है कि ये विभाजन की अवस्था में ना जाकर किसी अन्य अवस्था में जाती है और इसको जो है वो जी जीरो कहते हैं, यानी शांत अवस्था कहते हैं। और आप ये पिक्चर में देख रहे हो जीवन के बाद जो है जी जीरो की अवस्था है और इससे संबंधित जो है वो प्रश्न भी आपके पास आपके एग्जाम में जो है वो आते हैं, तो जी जीरो को भी आपको जानना जरूरी है। तो जी जीरो जो है एक्चुअली देखा जाए तो अनेक प्राणियों में हमने जैसे बात की पौधों में कोशिकाओं में विभाजन की क्षमता तो होती है, लेकिन कुछ कोशिकाएं ऐसी होती जिनमें विभाजन नहीं होता है, या फिर कह लें कि कुछ कोशिकाएं यदा कदा यानी आवश्यकता अनुसार जो है उसमें विभाजन होता है। और ये परिस्थिति कब आएगी, जब ऊतक जो है वो क्षतिग्रस्त हो जाएगा और वहाँ की कोशिकाएं मृत हो गई, तो उन मृत कोशिकाओं के जगह पर यानी नई कोशिकाएं आएंगी, तो वहाँ पर ये विभाजन जो है वो होना आवश्यक है। तब जो है फिर से ये विभाजन की अवस्था में जो है ये प्रवेश करती हैं। और देखा जाए तो मेटाबॉलिकली यदि इसको इस जी जीरो अवस्था को देखा जाए तो ये आ, मतलब सक्रिय रहती है, लेकिन एक ही बात है, केवल इसमें विभाजन नहीं होता है और जब ज़रूरत पड़ती है यानी आवश्यकता अनुसार जो है इसमें विभाजन होता है। बच्चों अब हम जीवन के बाद एस फेज की बात करते हैं, जिसको सिंथेटिक फेज भी कहते हैं और इसको जो है पीरियड ऑफ सिंथेसिस भी कहते हैं। तो चूंकि दो तीन नाम रहते हैं तो आपको किसी भी नाम से जो है वो प्रश्न आ सकता है, तो हर एक के जो उपनाम रहते हैं या कहना चाहिए उसको किसी और नाम से भी बुलाया जाता है, तो ये आपको जानना ज़रूरी है। इसलिए हम आ, कोई भी जहाँ यहाँ पर हम जैसे बात कर रहे थे कि जीवन को आ, और किन किन अवस्थाओं के नाम से पुकारा जाता है, या एस फ़ेज़ को जैसे हम बात कर रहे हैं, जी टू की भी बात करेंगे, तो ये आपको पता होना चाहिए कि इसको किसी और नाम से क्या बोला जाता है। तो ये पीरियड ऑफ सिंथेसिस भी है, क्योंकि इसमें क्या होता है, डीएनए का संश्लेषण होता है और इसमें प्यूरिन्स और पिरिमिडिन्स की सहायता से डीएनए का निर्माण होता है। आप जानते हो डीएनए की जो बेसिक यूनिट है वो न्यूक्लियोटाइड्स है, और न्यूक्लियोटाइड्स जो है वो किससे किससे बना होता है, आपका प्यूरिन्स, पिरिमिडिन्स यानी नाइट्रोजनस बेस है, शुगर है, डीऑक्सीराइबोज शुगर है और फास्फोरिक एसिड है। तो इन तीनों से मिलकर बना होता है। तो यहाँ पर डीएनए के निर्माण के लिए क्या चाहिए, प्यूरिन और पिरिमिडिन्स चाहिए, तो उसकी सहायता से डीएनए का निर्माण होता है। और इसमें जो है सेल में डीएनए की मात्रा दुगनी हो जाती है। अब इसका क्या मतलब है, दुगनी कैसे होगी? तो ये जो है डीएनए के रिप्लिकेशन यानी डुप्लीकेशन की एक प्रक्रिया है, जिसको आप इसका विस्तृत से यानी कहना चाहिए डिटेल में जो है वो आप ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। तो डीएनए का डुप्लीकेशन होता है, इसका मतलब डीएनए के जैसे ही दूसरी एक कॉपी बनती है। डीएनए के निर्माण के पश्चात जो है क्रोमोसोम में एक संरचनात्मक प्रोटीन होता है हिस्टोन, तो उसका भी इसी अवस्था में निर्माण होता है। और कुल समय की बात की जाए यानी कुल CELL CYCLE का, इसमें जो है 30 से 50 प्रतिशत जो है वो समय लगता है। अब इसके बाद हम जी टू की बात करें, बात करेंगे और जी टू को जो है वो ग्रोथ फेज़ टू यानी सेकेंड ग्रोथ फेज़ भी कहा जाता है और इसको प्री माइटोटिक फेज़ कहा जाता है। जैसे जीवन को पोस्ट माइटोटिक फेज़ कहा जा रहा था। पोस्ट क्यों कहा जा रहा था कि माइटोसिस डिवीजन के बाद जो है वो जीवन चालू होता है। अब ये जी टू क्या है, माइटोसिस की पहले की अवस्था है यानी डिवीजन से पहले की अवस्था है, तो इसलिए इसको क्या कहा जा रहा है, प्री माइटोटिक फेज कहा जा रहा है। और इसमें जो कुल समय है वो कितना लगेगा, आप जैसे देख रहे हो इसमें 10 से 20 प्रतिशत का समय लगता है। और हमने कुछ एग्जाम्पल्स में भी जैसे बात की थी कि इसमें जो है वो और के कंपैरिजन में कम समय लगता है। और इसमें अब और जैसे हमने एस फेज में बात किया कि डीएनए के संश्लेषण होता है, लेकिन कोशिका में और भी कोशिकांग हैं, जैसे कोशिका द्रव्य है, साइटोप्लाज्म है, गोल्जी बॉडी है, तो जो और कोशिकांग हैं, माइटोकॉन्ड्रिया है, इनका जो है मतलब इनका भी द्विगुणीकरण होता है, यानी ये इनकी भी क्या कहना चाहिए संख्या जो है वो बढ़ती है। इसके साथ और भी जो अन्य बड़े अणु हैं उनका भी निर्माण जो है इस अवस्था में होता है। अब ये सब के बावजूद जो है परिणाम स्वरूप केंद्रक का जो आयतन है उसमें क्या होती है, वृद्धि होती है। और इसमें जो है आर आर एन ए और एम आर एन ए का भी निर्माण होता है।
अब हमने इंटरफेज के तीनों सब अवस्थाओं की बात कर ली, जी वन की, एस की और जी टू की। अब इस अवस्था में जैसे हमने पहले बात की थी कि इंटरफेज में केंद्रक के क्या-क्या लक्षण होते हैं, अब हम यहाँ देखेंगे कि केंद्रक के कार्य क्या हैं। इन इंटरफेज में केंद्रक क्या-क्या कार्य करता है। कोशिका का जो कंट्रोलर है केंद्रक, वो जो है सबसे बड़ी बात जो है वो कोशिका का रखरखाव करता है और इसमें क्रोमोसोम और डीएनए का क्या हो रहा है, दुगुनीकरण और डुप्लीकेशन हो रहा है और फिर आरएनए एवं प्रोटीन का भी निर्माण वो इसी केंद्रक के अंदर ही हो रहा है और ये मुख्य जो है लक्षणों पर नियंत्रण रखता है। और ये जो केंद्रक है वो कोशिका की विभिन्न गतिविधियां जो हैं उस पर भी नियंत्रण रखता है। तो इस तरीके से ये हमने CELL CYCLE के पहला फेज यानी इंटरफेज की बात की। अब इंटरफेज में हमने जो इसकी सब स्टेजेस थी वो ग्रोथ फेज, सिंथेटिक फेज और सेकेंड ग्रोथ फेज को हमने डिटेल में पढ़ लिया कि कोशिका किस तरीके से कोशिका विभाजन के लिए जो है वो तैयार हो रही है। अब आप जैसे देख रहे हो कि सारी चीज़ों का क्या हो रहा है, निर्माण हो रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, उसके आयतन में वृद्धि हो रही है। अब इसका सेकेंड फेज यानी माइटोटिक फेज यानी डिवीजन का फेज आएगा, यानी एम फेज आएगा।